आपका स्वागत करता हूं आज यह खास एपीजोड रास्टरी स्वेंग सिवकसंग अतीत और भविश्य समीर चौगाउंकर की इस पुस्तक पर आधारित है जैसा कि आप जानते हैं कि लोकसभाद चुनाओं के परिडाम आखिरी चरण में हैं इस समय आखिरी दोर में हैं परिडाम की बात कर रहा हूं और नरेंडर मुदी की अगवाई में तीसरी बार भारती जन्ता पार्टी सत्ता पर काविश होने जा रही है ऐसे समय में यह जानना जरूरी है कि भारती जन्ता पार्टी को ताकत दिलाने वाला जो संगठन है बार बार इस बात की चर्चा लोग करते रहें कि दरसल राश्ट्री स्वयंग सिवक संग पावर हाउस है और भारती जन्ता पार्टी एक बल्ब एक ऐसा राजनितिक दल जो पिछले 15 सालों से 10 सालों से देश की सत्ता में और अगले 5 साल के लिए जन्ता ने उस पार्टी को चुन लिया है वह अगर किसी संगठन का बल्ब है तो उस संगठन को ताकत कहां से मिलती है समेर चौगावकर अपनी पुस्तक में रास्ट्री स्वहेंग से बक संग के अतीत और भविश्य की चर्चा करते हैं हाला कि वह यह भी कहते हैं कि संग के संस्था पर केशव हटगिवार और दूसरे सर संग चालक जो उनके उत्तराधिकारी थे गोलवलकर इन दोनों ने यह कहा था कि संग को पूरी तरह से समझना किसी के लिए भी बहुत मुश्किल है संग की अस्थापना 1925 में हुई 2025 में यानि ठीक एक वर्स बाद संग अपनी अस्थापना के 100 वर्स पूरी कर लेगा डाक्टर केशो बली राम हेड़ेवार ने इस संग कठन को स्थापिक करने के पीछे यह सोचा था कि कांग्रेस जो देश की राजनितिक नत्रित्व के लिए प्रयास कर रही है वह सांस्कृतिक अस्तर पर और सामाजिक एक जुक्टता के लिए हिंदूओं के कोई काम नहीं कर रही है इसी सोच के साथ राष्ट्री स्वेंग सिवक संग की अस्थापना हुई बमुस्किल जो अस्थापना के पीछे जो उद्देश था उस समय बीस लोग भी साथ में नहीं थे रहां कि इस पुस्तक में संग के संस्थापक किस तरह से उसकी अस्थापना हुई नागपुर में किस तरह से केशाओ का बच्पन भी था और राष्ट प्रेव किस तरह से उनके अंदर था काईसे वो कांग्रेस से जुड़ें और फिर कांग्रेस में उनको जब यह समझ में आया कि आखिर इस संगठन में राजनीतिक रूप से करांती करके देश को तो आजात कराया जा सकता है, लेकिन हिंदू का एक ही करण नहीं हो सकता, तो किस तरह से उन्होंने राष्ट्री सेवक संग की, उनका बचपन कैसा था, कैसे वो कलकत्ता में गए, कलकत्ता में उन्होंने पढ़ाई के दवरान करांती कारियों से उनकी मुलाकात हुई, अब वहाही तरह कर उन्होंने राष्ट्र सेवा का संकल्प लिया, लेकिन उसी उनका करांतिकारी गतिविधियों से महभभंग हो गया और कांग्रेस means वैंने वो शक्री लेकिन खिलाफ आंधोलन के चलते वह वा एक तरह से विमुक हुए में कांग्रेस से अलग होने की की जो वजह थी वह खिलाफ़ आंधोलन की असफल था और कांग्रेस से उनका मौभंग था इस पुस्तक में समिर चौंग आउकर खिलाफत आंदोलन का जो मसला है उसकी भी बात करते हैं और वो एक तरह से सुचमता से या बतानी की कोशिश करते हैं कि वो कौन सी परिस्तितियां थी जिसने राष्ट्रिय स्वयंग सिव को बात देखिया है यहां वो हिंदू का जो नरसंगहार है उसकी बात करते हैं खिलाफत आंदोलन के तुरंत बाद और फिर राष्ट्री स्वयंग सिवक संग की अस्थापना के पीछे को कहते हैं कि दरसल शुरुवात में यह हुआ कि इससे पहले हिंदू महासभा के हिंदू सभाओं को देश भर में संगठित करना चाहिए सामप्रदाइक दंगों में जो हिंदू परिवार प्रभावित हैं उनको राहत पहुंचाना चाहिए जबरजस्ती जिन हिंदू का इसलाम में धरमांतरण किया गया उन्हें वापस बुलाना चाहिए व्यायाम शाला हिंदू सम्रहदाय के पक्ष को वहां पर प्रस्तूत करना चाहिए और मुसल्मावनानों इसाईयों के प्रती सद्भावना भी प्रदर्शित करनी चाहिए यानि यह 11 अप्रेल 1925 को जो कलकत्ता में हिंदू महासभा के अध्यक्ष लाला लाजपत राय ने लिखा था सोचा था और हेडगे बार के साथ उन्होंने हिंदू संगठन हिंदू राज मुसल्मानों की सुद्धी और अफगानिस्तान और सीमा प्रांत की विजय तथा सु इन उद्धेस्यों को लेकर वह चले थे लेकिन इसके बाद जब खिलाफा तांदोलन हुआ तो हेडगे बार को गहरा सदमा लगा और उन्होंने यह समझ लिया कि यह दरसल जो लाला लाजपत राय की जो सोच है इस सोच से काम नहीं चल सकता क्यों क्योंकि कुल के और यहीं पर उन्होंने जो निश्कर्स निकाला कम्स कमिश्पुश्टक के कहना है कि उनका मानना था कि इसलामी विचार-धार। के करण कारण जो भारती मुस्लिम मानस है वह राष्ट्र की बजाय विश्वस्स्लामवाद के प्रती ज्याधा निस्थावान है कि वह निष्ठावान है इसलिए वह मुस्लिम प्रस्णू के बारे में ज्यादा चिंती थे उनकी समस्याओं के प्रतिचिंती थे उन्होंने ये सोचा कि भारती सोतंत्रता के लिए जो संघर्स और बलिदान का दाइत्यों है और मुस्लिम समाज के सहयोग के बिना केवल हिंदू समाज को उठाना चीए ये केशो हेड़ेवार ने खिलाफत आंदोलन के बाद और हिंदू महासभा के उन्हों देश्चों के जिनकी माहें पहले चर्चा की है उसके बाद यह सुचा उन्होंने यहवी कहा कि हिंदू समाज जो है अपना आत्म विश्वास खो चुका है भीरूता से ग्रस्थ है चोकि लंबी गुलामी के बीच रहा है इसलिए उसे संगठित करना होगा उसके अंदर आत्म विश्वास और आत्म बोर्द जिनाना होगा पीड़ी की बजाए नई पीड़ी के किसोरों और युवाओं के इस से जोड़ना पड़े गया यानि बुजूर्ग पीड़ी के बजाए अंग्रेजों की सक्ता का विरोत करना देश भक्ति नहीं है बलकि मूल राष्ट्र की भावना जो है उस पर होना चाहिए अनुसासन राष्ट्र भग्ती यह एक बिंदु था राष्ट्र से उनका आस्वय था कि जिसकी आत्मा लंडी संस्क्रिती हो सर्वमान हिंदू राष्ट्र वही है ये राष्ट्रे स्वाइंग सेवक संकी के निर्माण के पीछे की डाक्टर केशो हिकड़ेवार की सोच थी अब आप समझ सकते हो कि उसी समय में बहुत सारे लोगों ने जब आडमानी की तुलना में नरेंद्रमोदी को आगे किया गया 2014 के चुनाओं में तो लोगों को बड़ा आश्चर था कि आखिर नरेंद्रमोदी को और आडमानी की प्रतिबद्धता को देखने के बावजूद संग ने किस तरह से नरेंद्रमोदी का समर्थन किया उनको यह पता होना चाहिए कि संग के संस्थापक के सोहेगलेवार ने संगठन का आधार पुड़ानी पीड़ी की बजाए नई पीड़ी के किसोरों और युवाओं को बनाना होगा यह सोच 1925 में ही रख दी थी तो संग अगर आगे की पीड़ी के लिए देख रहा है तो उसमें नई बात क्या है अब यह पुस्तक इसके बाद संग क्यों है संग की अखाड़ा पद्धती का योगदान क्या है उसकी शाखाएं क्या है पहली शाखाएं क्या हुई संग का संबंध स्ताफित करनी के पीछ संग की सौच क्या है ओर्धो कoyu अर्थ होता है संग के बॉधिक कारिक्रम क्या है संग में प्रार्थना संग संख को नए आयाम किस तरह से संग ने दीये हैं। डाक्टर केशो बली राम हेडगेवार का निधन कब हुआ? किस तरह से उन्होंने गोलवलकर को ही सरसंग चालक को समझे उना? काशी में अध्यापन करने वाले माधव सदाशिव गोलवलकर संग के जब दूती ये सरसंग चालक बने तो उनकी राजनितिक भुमीका क्या थी? 1942 के भारत छोड़ो आंदुलन से संग की दूरी क्यों रही? सैनिक कवायत पर कैसे प्रतिबंध लगा? गोलवलकर, सरदार पटिल और नहरू के बीच पत्र ब्यावार कैसे हुआ? संग पर जब प्रतिबंध लगा गांधी जी की हत्या के बाद, तो किस तरह से उस प्रतिबंध का अर्थ क्या था? और संग का संबिधान क्या है? यह इस पुस्तक में लिखा है, संग का संबिधान बनाने के लिए किस तरह से सरकार ने दबाव दिया? 1925 से 1945 तक इस का मतलब संग के पास कोई संबिधान नहीं था, सरकार के दबाव में जो संबिधान बना वो क्या है? कहिंसर की विरप्त में किस तरह से गुलवल कर आए और उनका महापरयान हुआ, संग के जो उत्सों हैं उनके बारे में भी अपुस्तक बिस्तार से बताती है दरसल भारती जनता पर्टी की सशक्तता के पीछे जो संगठन मुख्य रूप से जिम्मेदार है, अगर उसके बारे में कुछ ऐसा जानना चाहते हैं कि राश्टर स्वहिंग से वक्संग है क्या, उसकी नीतियां क्या हैं, किस तरह से उसका गठन हुआ, किस तरह से वो आग तब आपको यह पुस्तक खरीद कर अवश्य पढ़नी चाहिए, ताकि आप संगठन के प्रती, संग की सोच के प्रती समझ सकें, हाला कि मैंने जैसा की कहा, लेखक का भी कहना है कि सरसंग चालक लंबे समय तक गुलवलकर जी ने कहा था, कि शायद मैं संग को, अपने अंति देखने समझने के बाद राष्ट्र स्वयंक सेवक संग से जुड़ी हुई समस्त जिग्यासाओं के समाधान के लिए, इस पुस्तक को लिखा है, बाणी प्रकाशन ने इस पुस्तक को प्रकाशवित किया है, इतिहास रिणी में पुस्तक रखी गई है, और प्रिष्ठ स्विश्ष होती है कि विविद्विधाओं के पुस्तकों के साथ आपके पास पहुंचूं ताकि आपको अपनी पसंद की पुस्तक चुनने में आसानी हो कल ठीक इसी समा ऐसी ही किसी कृती के साथ फर मिलूगा देखते रही साहित तक धन्यवाद हुआ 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 है